Good morning viewers, आज का जो पर्टिकुलर सेशन है हमारा वो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो ऑनलाइन examinations देने जा रहे हैं हमारे mdu के अंदर। mdu examinations जो हैं सभी को पता है अभी स्टार्ट होने वाला है। पीजी कोर्सेज के लिए डेट शीट भी आ गई है। उन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हुए थे, वो इंस्ट्रक्शंस से स्टार्ट करते हैं हम, फिर हैंड्स ऑन जो टूल्स हैं हमारे उनके बारे में हम देखेंगे। जैसे वो examinations जो करवा रहे हैं वो गूगल मीट के ऊपर करवा रहे हैं, तो गूगल मीट का एक डेमोन्स्ट्रेशन हम क्या करेंगे यहाँ पे देंगे। ठीक है, अभी इंस्ट्रक्शंस की ओर चलते हैं। इंस्ट्रक्शंस जो हैं, गाइडलाइंस जो हैं हमारी, वो इस तरीके से हैं। प्री examinations प्रिपरेशंस किस तरीके से करनी है स्टूडेंट्स को, क्या किन किन बातों का ध्यान रखना है। Availability of two G B data pack in mobile, क्योंकि ये जो सेशन है आपका अप्रोक्सीमेटली टू आवर्स से लेकर के टू फिफ्टीन आवर्स तक चलेगा, टू आवर्स फिफ्टीन मिनट तक चलेगा। तो जो एक एवरेज डाटा चाहिए होता है वो average data two G B आपका डाटा पर डे एक examination के लिए आपको चाहिएगा। कनेक्टिविटी इशू नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो M D U is very regardingly कि जो आपका वीडियो सेशन है वो हमेशा और ऑडियो दोनों ही आपकी क्या होनी चाहिए, एक्टिवेट होनी चाहिए, इनेबल्ड होनी चाहिए, वो किसी भी सूरत के अंदर डिसेबल नहीं होना चाहिए। दूसरा, availability of working video camera on webcam and microphone, और इंटरनेट की जो स्पीड है यहाँ पे थ्री जी दिया हुआ है, बट ठीक है we adopt that कि जो एक स्मार्ट स्पीड है वो एटलीस्ट आपकी टू हंड्रेड के बी पी एस के करीब का आना चाहिए, जिसपे जूम के अंदर आप इजीली, सॉरी गूगल मीट के अंदर आप इजीली क्या कर सकते हैं, वीडियो सर्वेलेंस के अंदर अपना एग्जामिनेशन दे सकते हैं। इन्होंने बहुत अच्छा किया है कि यहाँ पे दो सॉफ्टवेयर्स मेंशन किए हुए हैं, क्योंकि आपको आपकी आंसर बुक्स भी स्कैन करके अपलोड करनी पड़ेंगी, तो उसके लिए इन्होंने बहुत अच्छा यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस में दिया हुआ है, Adobe Scan और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस लेंस यूज करना है। जो स्टूडेंट इसके साथ फैमिलियर हैं वो अच्छा है। इस यूट्यूब वीडियो के अंदर हम ये आपको बताएंगे कि Adobe Scan से किस तरीके से आप विद इन फाइव मिनट आप विद इन फाइव मिनट आप किस तरीके से अपना रिकॉर्डिंग कर सकते हो, और आप उस रिकॉर्डिंग करने के बाद, स्कैन करने के बाद अपने जो आंसर शीट्स हैं उनको मेल कर सकते हो। इसके लिए यूनिवर्सिटी ने आपको ट्वेंटी टू थर्टी मिनट का टाइम दिया हुआ है, बट मैं आपसे कहता हूं कि ये पांच से दस मिनट का प्रोसेस है। आप दो तीन बार करके देखेंगे ट्रायल के तौर पे, बहुत इजी और हैंडी है, वो आपसे हो जाएगा।
दूसरा, अब नेक्स्ट गाइडलाइंस की तरफ चलते हैं। To learn well before date of examinations, इसी की वजह से हम आपको आपके लिए ये वीडियो बना रहे हैं। Arrange lined rule A four size sheet, ये ध्यान रखना है। आंसर बुक पहले यूनिवर्सिटी की तरफ से मिलती रही है, लेकिन हम ऑनलाइन करने जा रहे हैं इस एग्जामिनेशन को, तो आपको क्या करना है, ए फोर शीट साइज की, लेकिन लाइंड आपको क्या करना है, शीट अरेंज करनी है, लाइन शीटें अरेंज करनी है। अभी नीचे हम चलेंगे, स्पेसिमेन कॉपी जो है mdu ने इन गाइडलाइंस के साथ क्या हुआ है, दिया हुआ है, तो लेटर ऑन उसको भी हम क्या करेंगे, एक बार देखेंगे। पहला पेज, जब आप आंसर लिखना स्टार्ट करेंगे तो पहले पेज को किस तरीके से आपको लिखना है उसकी गाइडलाइंस यहाँ पे दी हुई है। पेज के टॉप के ऊपर आप देखेंगे, फर्स्ट पेज पे क्या करना है, आपको यूनिवर्सिटी का रोल नंबर फिगर में लिखना है, वर्ड्स में लिखना है, जैसे आप प्रीवियस examinations में आपका प्रिंटेड फॉर्म में आता था। Class, semester, name of paper, code of paper, total number of pages written by candidate. देखिए एट शीट आप यूज कर सकते हैं, back to back sixteen sheets होती हैं, नीचे इंस्ट्रक्शन में दिया हुआ है। तो आपको क्या करना है, सिक्सटीन शीट्स के अकॉर्डिंगली आपको टोटल नंबर ऑफ पेजेस जो आपने लिखे हैं, जरूरी नहीं है आपने आठ की आठ शीट यूज की, आपने पांच शीट यूज यूज की बैक टू बैक और नौ पेज के ऊपर आपने लिखा है, तो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे कि आपने नाइन पेजेस के ऊपर क्या किया है, आपने लिखा हुआ है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन आप डालेंगे और अपना सिग्नेचर करेंगे। यहाँ सभी सबसीक्वेंट पेजेस के ऊपर सबसे नीचे वाली लाइन के अंदर आप page number, roll number, date and signature. अभी हम स्पेसिमेन कॉपी देखेंगे, आपको मैं दिखाने जा रहा हूं स्पेसिमेन कॉपी की इन इंस्ट्रक्शंस को किस तरीके से करना है। ये देखिए mdu की स्पेसिमेन कॉपी है, university roll number in figure, words, class, semester, name of paper, paper का code, total number of pages written by student, date of examination और स्टूडेंट का सिग्नेचर। आपको इतने हेडर पार्ट के अंदर ये लिखना है और वेरी फर्स्ट पेज से ही आपको क्या करना है, क्वेश्चन अटेम्प्ट करना चालू कर देना है। मैं आपको बता रहा हूं कि तीन क्वेश्चंस कंपलसरी हैं, आपके क्वेश्चन पेपर में फाइव क्वेश्चंस के लिए आए या कुछ भी आए, आपको नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन तक सिर्फ अटेम्प्ट एनी थ्री क्वेश्चंस करने हैं, अटेम्प्ट एनी थ्री क्वेश्चंस, ये ध्यान में रखेंगे आप। फुटर की हम बात कर रहे थे तो फुटर ये है, हर पेज के बॉटम में आपको रोल नंबर लिखना है, पेज नंबर लिखना है, डेट ऑफ एग्जामिनेशन लिखनी है और सिग्नेचर करना है। इसी फॉर्मेट के अंदर आपको लिखना होगा। ड्यूरिंग एग्जामिनेशन आपको क्या बात ध्यान में रखनी है वो मैं आपको अब बताने जा रहा हूं। आपको वीडियो मीट के अंदर, गूगल मीट के अंदर, वीडियो मीट के अंदर आपको पंद्रह मिनट बिफोर एग्जामिनेशन स्टार्ट होने से पंद्रह मिनट पहले, एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपसे बात कर रहा हूं कि टेन ओ क्लॉक आपका एग्जामिनेशन स्टार्ट होना है, तो एटलीस्ट आपको twenty to fifteen minute before उस गूगल मीट के अंदर, वीडियो मीट के अंदर अपने आप को इनरोल्ड कर लेना है, एडमिट कर लेना है। एडमिट होते ही आपको सबसे पहला काम क्या करना है, इनविजिलेटर आपकी स्क्रीन पे होगा क्योंकि मीटिंग उसी ने होस्ट की हुई होगी, उसको अपना एडमिट कार्ड शो करना है, आपको अपना एडमिट कार्ड शो करना है। उसके साथ साथ आपको अपनी एक फोटो आईडी शो करनी है, उस फोटो आईडी को आपको कैमरे के साथ सामने शो करना है। प्लस उसके साथ साथ आपको क्या करना है, माइक्रोफोन के अंदर अपना रोल नंबर आप क्या करेंगे, प्रोनाउंस करेंगे, बोलेंगे। इससे इनविजिलेटर को क्लियर होगा कि आपका माइक्रोफोन वर्किंग में है, आपका वीडियो कैमरा क्या है, वर्किंग में। मेल प्रैक्टिस करता हुआ पाया गया तो उसका जो एग्जामिनेशन है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। ठीक है, डाउनलोड करना है अपना क्वेश्चन पेपर। आपका क्वेश्चन पेपर आपकी जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है जो आपने ऑनलाइन examinations ऑप्ट करते वक्त यूनिवर्सिटी को दी थी, उसी ईमेल आईडी के ऊपर आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। जो एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं वो आपको प्रॉपर एक टाइम होगा, उसके अंदर आपको क्वेश्चन पेपर भेजेंगे और आपके पास उस पेपर को ओपन करने के लिए जो पासवर्ड है वो fraction of time before examination start का जो टाइम होगा, दस बजे का टाइम है तो हो सकता है दो मिनट पहले आए, हो सकता है पांच मिनट पहले आए, हो सकता है टेन ओ क्लॉक पे आए, तो वो आपको ध्यान में रखना है। वो आपकी ईमेल आईडी पे भी आ सकता है और आपके रजिस्टर्ड फोन पे भी आ सकता है। फिर मैंने ऊपर भी बताया, यूज करना है आपको lined A four sheet, page number सब पे लिखना है। सिक्सटीन एट शीट आप यूज कर सकते हो। बैक टू बैक क्या करना होगा, आपके सिक्सटीन पेजेस होंगे, वो मैक्सिमम है, आप एट शीट मैक्सिमम कर सकते हो। तीन क्वेश्चन के लिए आपको एट शीट यूज करना। पोस्ट एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन के बाद आपको क्या करना है, at the end of examination आपको अपनी आंसर शीट को क्या करना है, स्कैन करना। आज हम आपको बताएंगे Adobe Scan के थ्रू आप किस तरीके से ये इजीली कर सकते हो विद इन टू और थ्री मिनट। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, रिक्वायर्ड जो भी पर्टिकुलर प्रोसेस है उसको आपने जो भी आपने स्कैन किए हैं सॉफ्ट कॉपीज, उनको पीडीएफ फॉर्म में कन्वर्ट करना है। एक ही पीडीएफ बनानी है आपको, ध्यान में रखना, एक ही पीडीएफ बनानी है और उसको आपको मैक्सिमम साइज जो है आपकी फाइल का वो बीस एम बी होना चाहिए। यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया हुआ है बीस एम बी का आपका फाइल का साइज होना जरूरी है। प्रेस्क्राइब टाइम के अंदर आपको वो ईमेल कर देनी है अपने इन्विजिलेटर को जहां से आपके पास क्वेश्चन आया था, उसी ईमेल आईडी पे आप क्या करेंगे, स्कैन करके उसको भेज देंगे। उसका टाइम आपको स्कैन करके भेजने का टाइम जो है वो दिया हुआ है। Receiving the question paper within fifteen minute of schedule examination end, यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं। पंद्रह मिनट के अंदर आपको क्या करना है, उसको स्कैन करके पीडीएफ फॉर्म के अंदर आपको बीस एम बी का मैक्सिमम फाइल साइज होना चाहिए, उसको मेल करना है इन्विजिलेटर को। अब ये ध्यान में रखना है, जब आप पीडीएफ को स्कैन करेंगे तो उसका नेम जो है वो क्या होना चाहिए, डेट ऑफ एग्जामिनेशन प्लस में रोल नंबर प्लस में सेशन ऑफ एग्जामिनेशन। ये फॉर्मेट किस तरीके से एप्लीकेबल होगा, let suppose that example के एग्जाम्पल के तौर पे ग्यारह तारीख को आपको आपका एग्जाम था, ग्यारह सितंबर दो हज़ार बीस को आपका एग्जाम था, तो डेट ऑफ एग्जामिनेशन हो गई eleven zero nine twenty. Roll number आपका था three seven zero nine six five, तो roll number three zero three seven zero nine six five यहाँ रोल नंबर हो गया। सेशन आपका मॉर्निंग था तो मॉर्निंग आप लिखेंगे, अगर सेशन आपका इवनिंग था तो आप इवनिंग लिखेंगे। इस फाइल को इस नेम के साथ आपको फाइल बनानी है पीडीएफ की और उसको अपने इन्विजिलेटर को विद इन फिफ्टीन मिनट आपको क्या करना है, स्कैन करके अपलोड कर देना है, मेल कर देना है आफ्टर फिफ्टीन मिनट examinations. यहाँ पे वही चीजें मेंशन है कि आपकी जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है उसी से करना है इन्विजिलेटर की उसी आईडी पे जहां से आपने क्वेश्चन पेपर को रिसीव किया था। ये बात मैं बार बार कह रहा हूं, आपके पास बहुत सारी ईमेल आईडी रजिस्टर्ड होती हैं, आपको ध्यान देना है इन्विजिलेटर की ईमेल आईडी क्या है। एग्जाम्पल के तौर पे आप उसी क्वेश्चन पेपर जहां से आया था उसी पे आप रिप्लाई कर देंगे अपने इस सब्जेक्ट के साथ अपने डॉक्यूमेंट को अटैच करके। ये बेस्ट पॉसिबल थिंग है जो इन्विजिलेटर को भी पता चल जाएगा कि उसी ईमेल आईडी से आया था। अब वापस चलते हैं हम, मैंने आपको ये स्पेसिमेन कॉपी पहले भी दिखा दी थी। अब आपको एक ट्रायल के तौर पे देना है कि अगर आपके पास गूगल मीट का कोई लिंक आता है तो आपको गूगल मीट को किस तरीके से एक्टिव करना है या उसको किस तरीके से आपको, तो सिंपली हमें क्या करना है, अपना जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है वो ओपन करना है। Let suppose that हमें गूगल, ये मेरा रजिस्टर्ड आईडी था, एग्जाम्पल के तौर पे हमने एक मीटिंग बनाई हुई है। आपको क्या करना है, इसको लॉगिन करना है विद your password. जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपके पास एक रिक्वेस्ट आपके एग्जामिनेशन इन्विजिलेटर, ये आपका एग्जामिनेशन इन्विजिलेटर है, उसने एक इन्विटेशन भेजा है MDU एग्जामिनेशन डेमो। तो यहाँ आपका एग्जामिनेशन का नेम आएगा, पेपर कोड आएगा, ठीक है। तो ये आपके पास आ गई इन्विटेशन, ठीक है। इन्विजिलेटर बीस मिनट पहले बीस मिनट पहले वो मीटिंग स्टार्ट कर देगा आपके लिए। आप जैसे ही एडमिट करना चाहेंगे आपको इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। ये आप लिंक देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे, ये आपका गूगल मीट का लिंक है। आप इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे, जैसे ही आप क्लिक करेंगे गूगल मीट के अंदर आपका जो पर्टिकुलर एग्जामिनर है वो आपकी स्क्रीन को देख पाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको जो दिखाई दे रहा है वो अपनी स्क्रीन दिखाई दे रही है। जैसे ही आपको एडमिट कर लिया जाएगा, जैसे ही आपको एडमिट कर लिया जाएगा, यहाँ पे आप अपने इन्विजिलेटर की स्क्रीन देख पाएंगे। यहाँ पे आप क्या कर पाएंगे, अपने इन्विजिलेटर की स्क्रीन देख पाएंगे। आपको दूसरा काम क्या करना है, अपनी वीडियो को इनेबल्ड करना है। आपको अपना वीडियो इनेबल करना है। वीडियो इनेबल करते ही आपका जो वीडियो है और ऑडियो जो है वो आपकी इन्विजिलेटर को विजिबल हो जाएगा। कैमरा है वो ऑफ में नहीं होना चाहिए, वो इस वे में होना चाहिए, ऑन में। और ये माइक भी क्या होना चाहिए, ऑफ नहीं होना चाहिए, ऑफ नहीं होना चाहिए, ऑन होना चाहिए। ये ध्यान में रखना है आपको। तो यहां से आप क्या करेंगे, अपना ये इन्विजिलेटर का पार्ट है, वो आपके वीडियो और आपको मॉनिटर कर रहा है। आपकी स्क्रीन वहां पे रहेगी, आपकी ऑडियो चलती रहेगी। किस तरीके से स्कैन करना है, किस तरीके से आप अपने वीडियोस को स्कैन कर पाएंगे दूसरे अपने मोबाइल से, क्योंकि आप स्कैन करेंगे अपने मोबाइल से तो मोबाइल पे आपको लेकर के बताऊंगा कि आपको किस तरीके से क्या करना है, स्कैन करना है। अपने आंसर शीट आपने अटेम्प्ट कर लिए, अपने क्वेश्चन पेपर्स को, आंसर शीट स्कैन करना है, वो मैं आपको यहां से बता रहा हूं।
को किस तरीके से आपको इस
Screen share, start screen sharing. आपको क्या करना है, अडोब स्कैन ओपन करना है। अडोब स्कैन ओपन आप करेंगे। आपने ये, हम एग्जाम्पल के तौर पे मान के चल रहे हैं कि आपका ये फर्स्ट शीट है, आपको ये क्या करना है, इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है ताकि आपका कहीं से आंसर जो है वो कटे नहीं, ठीक है। आप जैसे ही इसको मार्क करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, ये आपका स्कैन होकर के चला गया फर्स्ट पेज। आप सबसीक्वेंट पेजेस को आप इसी तरीके से वन बाय वन स्कैन करेंगे। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ब्लू रोटेट हो रहा है, जैसे ही स्टडी होगा वो कैप्चर कर लेगा। ये उसने सेकंड पेज को क्या किया, कैप्चर कर लिया। आप बैक टू बैक अपने सारे जो इमेजेस हैं कंटिन्यू करके आप सारे इमेजेस को क्या करेंगे, कैप्चर करेंगे। मैं आपको तीन पेजेस यहाँ पे क्या कर रहा हूं, स्कैन करके दिखा रहा हूं। कंटिन्यू किया, उसके बाद नेक्स्ट पेज किया, कंटिन्यू आपको सिलेक्ट करना है। कंटिन्यू सिलेक्ट करने का बेनिफिट ये है कि ये ऑटोमेटिकली क्या करेगा, उसको अपने एक ही पीडीएफ फॉर्म के अंदर आपको वो बना के दे देगा। ये देखिए, ये एक ही पीडीएफ फॉर्म के अंदर उसने क्या किया, उसको आपको बना के दे दिया। सॉरी, मोर पे क्लिक करना है, मोर पे क्लिक करना है, copy to device, allow. Copy to device क्या करेगा, उसको आपके मोबाइल के डिवाइस के ऊपर क्या करेगा, स्टोर कर देगा। आप देख पा रहे हैं नीचे पीडीएफ का नेम आ गया है जो हमने मेंशन किया होता, हमने क्या किया, सेव कर लिया। ये क्या हुआ, आपके मोबाइल हैंडसेट पे सेव हो गया। अब आपको करना क्या है, आपको स्क्रीन बाहर जाना है, अपने फाइल मैनेजर पे क्लिक करना है। फाइल मैनेजर में डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट में ये आपका पीडीएफ जो है वो रखा हुआ है। आप इस पीडीएफ को एक बार ओपन करके देख लीजिएगा। ठीक है, ये हमने क्या किया था, स्कैन किया। ठीक है, क्लोज करेंगे, वापस डॉक्यूमेंट में फाइल मैनेजर पे गए, इस पे लॉन्ग प्रेस करना है। आपको क्या करना है, लॉन्ग प्रेस करना है सिलेक्ट करने के लिए। और नीचे आप देख रहे हैं सेंड का ऑप्शन है, सेंड पे क्लिक किया, मेल किया। मेल करेंगे इनविजिलेटर को, जिस इनविजिलेटर से आपके पास क्वेश्चन पेपर आया था उसको आपको क्या करना है, मेल करना है। यहां से मुझे क्या आया था, क्वेश्चन पेपर आया था, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट मुझे लिखना है क्या, वही ट्वेल्व जीरो नाइन ट्वेंटी, अपना roll number three seven zero nine six five, morning session. ठीक है, आप कंपोज मेल कर रहे हैं, आप यहाँ पे अपना नेम, रोल नंबर जो है वो मेंशन कर सकते हैं। आप यूनिवर्सिटी का नेम, रोल नंबर मेंशन कर सकते हैं और आपको क्या करना है, उसको सेंड कर देना है। क्या करना है, सेंड कर देना है। आप जैसे ही सेंड करेंगे, ठीक है, तो सेंड करते ही वो क्या हो गया, वो चला जाएगा किसके ऊपर, आपके इनविजिलेटर के पास। तो ये आपको बड़ा केयरफुली ध्यान में रखना है, बहुत इजीएस्ट वे है, आप इजीली क्या कर सकते हैं, इस काम को कर सकते हैं।